आज मैं आपको डाई बता रही हूँ, उसके लिए सबसे पहले देखिए ये मैंने एक लोहे की कढ़ाई ली है और गैस को मैं ऑन कर दूँगी और इसमें मैं डालूँगी एक कप पानी। तो आज हम सबसे पहले एक बहुत अच्छा सा सीरम बनाएंगे जो बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि आजकल जैसे गर्मियों का मौसम है तो पसीने की वजह से बाल बहुत ज़्यादा टूटते झड़ते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले देखिए मैं क्या लूँगी, इसमें मैं लूँगी, देखिए ये है भृंगराज। भृंगराज बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है और ये मैंने साबुत वाला भृंगराज लिया है, क्योंकि बहुत चीज़ें ऐसी होती है जो पाउडर वाले में तो जैसे आप मार्केट से लेते हो तो बहुत चीज़ें मिक्स कर देते हैं वो, लेकिन ये बहुत ही प्योर और बहुत ही ऑर्गेनिक बना हुआ है भृंगराज पाउडर साबुत वाला। ये आपको हर्बल स्टोर से आराम से मिल जाएगा। तो इसमें हम लेंगे सबसे पहले साबुत वाला भृंगराज की जो पत्तियाँ होती है वो लेंगे, और ये हम अंदाजे से, कोई बात नहीं, थोड़ा ज़्यादा भी हो जाएगा तो कोई बात नहीं, ये लगभग हम लेंगे तीन चम्मच के करीब, ये देखिए। और दूसरी चीज़ इसमें हम लेंगे, ये देखिए ये साबुत वाली ब्राह्मणी बूटी है जो बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। ब्राह्मणी बालों की ग्रोथ के लिए, बालों के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए, बालों को टूटने झड़ने से बचाने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो इसमें लगभग मैं देखिए ये इतनी सारी ले लूँगी, क्योंकि ये अगर हम इसे अच्छे से, अच्छे से क्रश करके अगर लेंगे तो ये इतना ही होगा जितना मैंने भृंगराज लिया है। तो ये तीन चम्मच के करीब हम इसमें ये ब्राह्मणी बूटी ले लेंगे। तो अब इन सबको अच्छे से हमें बॉईल करना है और इसमें इसे हम जब तक बॉईल करेंगे जब तक कि अच्छे से अपना कलर नहीं छोड़ देती और ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगी तब। तो ये मैंने एक कप पानी लिया है, एक कप भी से थोड़ा ज़्यादा ही है क्योंकि ये बहुत बड़ा वाला कप है इसलिए। तो इसको हम गैस को कर देंगे बिल्कुल कम, और इसको कम गैस में हमें ढककर पकाना है। इसको खुला बिल्कुल नहीं रखना है आपको, क्योंकि खुला रखने से क्या होगा, इसका जितना भी असर है ना वो वो स्टीम में निकल जाएगा। तो इसको हम ढक देंगे और ढककर हम इसे कम से कम दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। इतने में हमारी जो पत्तियां हैं वो सॉफ्ट हो जाएंगी और ये कलर बहुत अच्छा हो जाएगा इसका। तो चलिए अभी दो से तीन मिनट तक इसे पका देते हैं। हमने सीरम पकाया था वो पककर तैयार हो चुका है। अभी मैं इसको खोल देती हूँ। तो मैंने इसको कम गैस में पकाया था, तो आप देख सकते हैं इसका कलर कितना ब्लैक हो गया है। तो अभी हम इसको ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद इसकी हम डाई बनाएंगे। डाई बनाने के लिए हमें क्या-क्या सामान चाहिए वो चलिए वो आगे बात करेंगे, लेकिन फ़िलहाल हम इसे ठंडा होने देते हैं। हम पक्का ठंडा हो चुका है और बहुत ही ब्लैक हुआ है ये। तो अभी हम इसको छान लेंगे, फिर उसके बाद हम इसकी डाई बनाएंगे। तो चलिए पहले से हम छान लेते हैं इसको। देखिए पहले अच्छे से छानने से पहले आपको क्या करना है, इसको इस तरीके से अच्छा सा हाथों से इसे मलना है, जिससे कि इसमें जितना भी अर्क है ना वो आप अपने हाथ से निकाल सकें। इस तरीके से इसको अच्छे से प्रेस करना है, क्योंकि ये हर्ब बहुत अच्छी होती हैं और ये पानी भी बहुत ज़्यादा अब्जॉर्ब करती हैं। तो इस तरीके से इसको छानना है। छानने से पहले आपको अपने हाथों से इसका जितना अर्क है ना वो इस तरीके से आप निकाल लीजिएगा। देखिए इस तरीके से।
उसके बाद आपको ना छानने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये साबुत हर्ब थी तो ये पूरी की पूरी एक जगह इकट्ठी हो जाती है पकने के बाद। इस तरीके से पूरा ये जितना भी इसमें हर्ब थी ना वो सब देखिए निकल गई है इस तरीके से। तो चलिए अब हम इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे, क्योंकि मैं लोहे की कढ़ाई में ही कढ़ाई को, कढ़ाई वो जो डाई होती है वो ज़्यादा अच्छा लगता है बनाना। तो इस तरीके से तो पहले तो मैं आपको सीरम का रिजल्ट दिखा देती हूँ कितना ब्लैक बना है। ये ऐसा नहीं है कि ब्लैक ही बना है, इसका कलर बालों में बिल्कुल नहीं आएगा। वैसे तो आप देख सकते हैं मैंने इसे छाना है तो मेरी जो फिंगर थी वो देखिए यहाँ से कलर आ रहा है इसमें, ये देखिए इस तरीके से कलर आ रहा है इसमें। लेकिन अभी हम इसको जब डाई में बनाएंगे ना तो इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसके लिए मैं कौन सी हिना का इस्तेमाल कर रही हूँ आज मैं आपको अपनी हिना बताऊँगी जिसका कलर बालों में बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, ये मैंने ली है राजस्थानी मेहंदी। ये राजस्थानी मेहंदी है, ये बहुत ही अच्छी है। देखिए इसको, इसकी पैकेट की मैं पूरी पिक्चर आपको दिखा रही हूँ। ये राजस्थानी मेहंदी है और ये डीटीसी की है राजस्थानी मेहंदी। बहुत ही अच्छा कलर है इसका। ये फर्स्ट एप्लीकेशन में ही आपके बालों में बहुत अच्छा कलर दे देती है। तो चलिए अब डाई बनाने के लिए सबसे पहले हम हिना ले लेंगे इसमें। और ये देखिए इसमें मैंने हिना ले ली है, आपको अपने बालों के अकॉर्डिंग हिना लेनी है। और इसमें दूसरी चीज़ हम क्या डालेंगे वो देखिए, इसमें हम डालेंगे मंजीठ का पाउडर। ये भी बहुत अच्छा होता है बालों को कलर देने के लिए। तो इसमें हम थोड़ा सा मंजीठ का पाउडर डालेंगे। तो ये दो चम्मच के करीब मैंने मंजीठ का पाउडर लिया है। और इसमें हम डालेंगे अपना सीरम, जो बहुत ही अच्छा और बहुत ही असरदार है। इस सीरम को बनाकर आप अपने फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं। जब भी आपको हिना लगानी है तो इस तरीके से इस सीरम में आप अपनी हिना को का जो पेस्ट है वो बना सकते हैं। और जो आज मैंने आपको मंजीठ के बारे में बताया है, मंजीठ की डिटेल में मैं आपको बता देती हूँ। मंजीठ बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। ये उन लोगों के लिए बहुत अच्छी है जिन लोगों के बाल बहुत ही जल्दी सफ़ेद हो गए हैं और कलर नहीं आता है, तो ये बहुत नेचुरल तरीके से बालों पर वर्क करती है, बालों को घना बनाने का काम करती है, बालों की जड़ों को मजबूत बनाती है। तो मंजीठ बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है बालों के लिए। देखिए इस तरीके से हम इसका अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। देखिए हमारा जो पेस्ट था वो तैयार हो चुका है। और इसमें आपको इसको रखने की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप देख सकते हैं इसको बनाते बनाते ही ये सीरम की वजह से, हिना की वजह से और मंजीठ की वजह से ये बिल्कुल ब्लैक हो चुकी है। इसको आपको ज़्यादा देर रखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप इसे पंद्रह से बीस मिनट ऐसे रख दीजिएगा। उसके बाद आप खुद देखेंगे इसका कलर बालों में बहुत ही ज़्यादा अच्छा और बहुत ही बहुत ही अच्छा ब्लैक कलर आएगा। तो ये फर्स्ट एप्लीकेशन में आपके बालों में ब्लैक कलर देगी, इससे रेड कलर बिल्कुल भी नहीं आएगा, क्योंकि जो मैंने अब सीरम पकाया है वो सीरम और मंजीठ दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है डाई के लिए। तो चलिए इस डाई को या तो आप रात भर रख दीजिएगा, बहुत ही वाइट बाल हैं तो, नहीं तो आप इसे घोल कर आप पंद्रह से बीस मिनट बाद अपने बालों में अप्लाई कर लीजिएगा। उसके बाद किसी भी ऑयल किसी भी आपको किसी भी शैम्पू का यूज़ नहीं करना चाहिए और बालों को ऑयल फ्री रखें बिल्कुल, यानी कि साफ़ बालों में जितने साफ़ बाल होंगे कलर उतना ही अच्छा आएगा। तो आप इसे बनाइएगा, इस्तेमाल कीजिएगा जिस तरीके से मैंने बताया। उसके बाद आपके बालों में कैसा रिजल्ट आया वो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे ऑयल या फिर किसी अच्छी डाई के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए।